Hello friends, welcome back. मैं हूं संजय और आप देख रहे हैं family health care YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं गठिया रोग, अर्थराइटिस यानी जोड़ों में दर्द, चाहे वो कितना भी पुराना हो, 20 साल, 30 साल, 40 साल, जितना भी पुराना हो, आज हम लोग 100% इस नुस्खे से दूर करेंगे। ये एक्चुअली ऐसे नहीं बता रहा, पिछले करीब 5 सालों से हम लोगों ने लगातार जो है अपने औषधालय में हम लोगों ने लोगों पर आजमाया हुआ है और 100% लोगों को ठीक करके जो है रिजल्ट देखा गया है। तो ये वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन अगर आपको प्रॉब्लम है या फिर आपके फैमिली में किसी को प्रॉब्लम है तो प्लीज इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, बिल्कुल बारीकी से इसको समझिए, क्योंकि समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आयुर्वेद में किसी भी रोग के निदान के लिए उसके बारे में बेहतर तरीके से समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तब जाकर के आपको सही रिजल्ट मिलेगा। तो इसे समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को Subscribe कीजिए और Subscribe होते ही बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं उसकी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आता रहता हूं जिसकी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे, जो आपके जीवन को बिल्कुल सुखमय और खुशहाल बनाने में मदद करेगी। तो चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं अपने मेन टॉपिक पर। तो आज का टॉपिक है गठिया रोग को हम जड़ से कैसे खत्म करें, यानी जोड़ों का दर्द हो सकता है। जैसे कि अगर हम इसकी लक्षण की बात करें, किसी भी एक जोड़ में दर्द या शरीर के पूरे ही जोड़ में दर्द। ऐसा मानना है कि करीब करीब 100 प्रकार के जो है गठिया रोग होते हैं। तो यहां पर हम लोग बिल्कुल कंफ्यूज होने वाले नहीं हैं, चाहे जिस भी प्रकार का गठिया रोग हो, बिल्कुल इस दवा से बिल्कुल 100% खत्म होगा, आपको बिल्कुल निराश होने की जरूरत नहीं है। तो यानी कि एक गांठ में दर्द हो या पूरे गांठों में दर्द हो, ये इसके लक्षण होते हैं। और सुबह या शाम बहुत ही ज्यादा जो है शरीर में दर्द यानी कि जोड़ों में दर्द का होना, ये आपके गठिया रोग को दर्शाता है। उसके बाद हम आ जाते हैं कारण पर। तो ये एक्चुअली वात रोग है। वात रोग यानी कि अगर आपके शरीर में वात बढ़ रहा है तो इस प्रॉब्लम से आपको सामना करना पड़ जाएगा। और जो है विटामिन्स, मिनरल्स, फास्फोरस और कैल्शियम की कमी अगर आपके बॉडी में होने लग गई है तो आपकी हड्डियां कमजोर होती हैं और इस टाइप की प्रॉब्लम जो है स्टार्ट हो जाती है। और जो कारण होते हैं वो हैं कि ठंडे गर्म का असर। कहने का मतलब यह है कि आप कोई भी मेहनत का काम करते हैं या फिर धूप से आए हैं, आप गर्मी से बिल्कुल भीगे हुए हैं, गर्मी से बिल्कुल त्रस्त हैं और आते ही आते जस्ट अगर आपने बिल्कुल ठंडा पानी पी लिया, फ्रिज का ठंडा पानी पी लिया या फिर गर्म से आए हैं तुरंत आपने नहा लिया, तो इस टाइप की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है।
उसके बाद जो कारण बनते हैं वो बनते हैं यूरिक एसिड का बढ़ जाना। यूरिक एसिड बढ़ जाएगा तो भी इस टाइप की प्रॉब्लम आएगी। उसके बाद जो है किसी भी प्रकार का चोट लग जाने से या फिर वायरल या फिर फंगल इन्फेक्शन वगैरह की वजह से आपकी इम्यूनिटी सिस्टम जो है अगर खराब हो गया है, वीक हो गया है, तो भी इस टाइप की प्रॉब्लम जो है आपको देखने को मिल सकता है। या फिर जेनेटिक, अगर जेनेटिक आपके बाप दादाओं के अंदर अगर इस टाइप की प्रॉब्लम रही है, गठिया की प्रॉब्लम रही है, तो आपको भी होगी। आप इसको जो है क्योर कर सकते हैं अगर आप सावधानी रखें तो। तो अब हम आते हैं उपाय पर कि उपाय के लिए हमको क्या करना है। तो उपाय के अंदर सबसे पहले जो है हम बात करने वाले हैं योग प्राणायाम से, क्योंकि योग प्राणायाम इसके अंदर बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अगर आप योग प्राणायाम को लेकर के आते हैं या फिर जिनको नहीं है, अगर योग प्राणायाम करते रहते हैं तो इस टाइप का प्रॉब्लम आपके जीवन में नहीं होगा। योग प्राणायाम में जो आपको करना है, भस्त्रिका 5 से 10 मिनट, कपालभाति कम से कम आधे से 1 घंटा। जिनको जितना प्रॉब्लम है कपालभाति ज्यादा से ज्यादा करेंगे तो आपको बहुत ही जल्द से जल्द रिलीफ मिलेगा। अनुलोम विलोम भी आधे से 1 घंटा, यानी कि कपालभाति और अनुलोम विलोम आपको बहुत ही ज्यादा करना है, आपको बहुत ही जल्द रिलीफ मिलेगा। और जिस जोड़ में दर्द है, मान लीजिए यहां पर दर्द है, तो आप जो है इस पर तेल लगा करके, मैं तेल भी बताऊंगा अभी लास्ट में, वो तेल लगा करके और आप जो है इसको हल्का हल्का मूवमेंट करेंगे तो आपको इसमें रिलीफ होता हुआ नजर आएगा। उसके बाद हम आ जाते हैं घरेलू उपाय पर कि घरेलू उपाय हम क्या करें। एक्चुअली उपाय मैं बहुत सारा बताऊंगा, लेकिन वो सारे उपाय को आपको नहीं करना है। उनमें से जो भी आपको सूट करे वो एक आप उपाय करें। एक आप जो है घरेलू उपाय यूज कर सकते हैं और उसके बाद जो मैं मेडिसिन भी बताने वाला हूं उसमें से कोई भी एक मेडिसिन भी आप यूज कर सकते हैं। वो मैं बताऊंगा कि आपको कौन कौन सा यूज करना है। तो पहले हम घरेलू की बात कर लेते हैं। तो घरेलू में आप क्या करेंगे कि कच्ची हल्दी लेकर के आए 100 ग्राम, मेथी 100 ग्राम लेकर के आए और सोंठ 100 ग्राम, इन तीनों को मिला करके जो है पीस करके आप पाउडर बना करके रख लें। और उनमें से जो है 1 से 2 ग्राम, कहने का मतलब यह है कि आधे चम्मच से भी कम आप सुबह शाम खाने के बाद गर्म पानी के साथ आप इसको लिया करें। इसको लेने से कुछ ही दिनों में आपका कितना भी पुराना जो है गठिया रोग है उसमें आपको राहत मिलती हुई नजर आएगी। उसके बाद जो दूसरा प्रयोग है घरेलू में वो है कि आप कच्ची हल्दी थोड़ा सा, लहसुन की 2 कली, अदरक थोड़ा सा, इन तीनों को लेकर के 1 कप पानी में आप उबालें। जब वो पानी आधा कप रह जाए तो आप उसको छान करके और जो है खाना खाने के बाद तीनों टाइम सुबह दोपहर शाम खाना खाने के बाद में आप इसका सेवन करें। आप देखेंगे कि 40-40 साल पुराना गठिया जो रोग था, आर्थराइटिस के जो मरीज थे, वो इससे ठीक होते हुए नजर आए। तो आप इसको जो है कर सकते हैं। उसके बाद जो है बिल्कुल आसान जो तरीका हो सकता है कि आप शाम के टाइम में 2 लहसुन की कली को आप पानी में भिगो करके रखें और सुबह के टाइम में उसके छोटे-छोटे टुकड़े करके और गर्म पानी के साथ आप उसको निगल जाएं, टैबलेट की तरह आप इसको निगल जाएं।
तो इन घरेलू उपायों में से जो आपको सही लगे, मैंने तीन उपाय बताया, तीनों में से जो भी आपको सही लगे वो आप कर सकते हैं। अगर एक उतना बेहतर तरीके से काम नहीं करता है, एक्चुअली बॉडी बॉडी पे डिपेंड करती है, तो आप उसके बाद में जो है उसको छोड़ करके दूसरा भी तरीका आजमा सकते हैं। तो इस तरीके से वन बाय वन करके तीनों ही नहीं करना है, तीनों में से कोई एक आपको करना है, उसको करके देखें। अगर आपको बेनिफिट नहीं हो रहा है तो आप फिर दूसरा वाला ट्राई करें, लेकिन ये जो है तीनों में से कोई ना कोई आपके लिए बहुत ही बेहतर साबित होने वाला है। उसके बाद हम आ जाते हैं आयुर्वेद मेडिसिन पर। आयुर्वेद मेडिसिन की अगर हम बात करें तो उसके अंदर सबसे पहले आपको लेना है आंवला, एलोवेरा का जूस जो है सुबह सुबह खाली पेट गर्म पानी के साथ में, यानी कि आधे से एक गिलास गर्म पानी आप ले लें, उसके अंदर 20 से 30 एम एल एलोवेरा और आंवला का जूस डाल करके आप डेली पीते रहें। आप देखेंगे कि इसके अंदर बहुत ही जबरदस्त राहत आपको मिलने वाली है। उसके बाद हम बात करते हैं टैबलेट की। अगर आपको टैबलेट खाना है, जल्द से जल्द राहत लेना है, तो जैसे कि मैंने अभी घरेलू उपाय जो बताया वो आप करते रहिए, उसके साथ में आप टैबलेट भी खा सकते हैं, तो आपको इस गठिया रोग में और ज्यादा जल्द से जल्द बेनिफिट मिल जाएगी। उसके लिए आपको क्या करना है कि Chandraprabha Vati लेकर के आना है। ये क्लासिकल मेडिसिन है, ये सभी में मिल जाएगा आपको, पतंजलि, डाबर, बैद्यनाथ सभी में मिल जाएगा। तो आप जो है Chandraprabha Vati लेकर के आइए और Punarnawadi Mandoor और Yograj Guggu या फिर सिंहनाद गुग्गल, इन दोनों में से कोई एक, यानी कि तीन टाइप के टैबलेट आपको लेकर के आना है। तीनों टैबलेट में से दो दो गोली जो है आपको सुबह शाम खाने के बाद गर्म पानी के साथ लेना है। ये इतना जबरदस्त इफेक्टिव है कि अगर घरेलू वाले में से कोई भी एक कर रहे हैं और आप ये टैबलेट ले रहे हैं तो आपको बहुत जल्द से जल्द बिल्कुल जड़ से खत्म होता हुआ गठिया का रोग आपको नजर आएगा। तो आप जो है इसको कर सकते हैं। ये सारे के सारे क्लासिकल मेडिसिन हैं, ये सभी ब्रांड्स में आपको मिलेगा। आप जो है किसी भी आयुर्वेद के दुकान से आप ले सकते हैं। अगर नहीं मिल रहा है तो मैं इन सभी दवाओं का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जो है ऑनलाइन मंगा सकते हैं। उसके बाद अगर आप टैबलेट नहीं खाना चाह रहे हैं तो आप सिरप ले सकते हैं, वो है काढ़ा यानी क्वाथ। आप क्वाथ ले सकते हैं, सिरप के फॉर्म में आता है, बोतल में ये आएगा, जिसका नाम है महारसनादि क्वाथ। महारसनादि क्वाथ ये भी क्लासिकल मेडिसिन है, ये भी सभी ब्रांड में मिलेगा, चाहे आपकी पतंजलि हो, चाहे डाबर या फिर बैद्यनाथ, सभी में मिलेगा। बहुत जितनी भी अच्छी ब्रांडेड हैं कंपनियां, सभी ब्रांड में ये आपको अवेलेबल हो जाएगा। आप ये लेकर के आए और चार से पांच चम्मच तीनों टाइम खाने के बाद आधा गिलास गर्म पानी में चार से पांच चम्मच डाल करके और आप इसको तीनों टाइम लेना है। खाने के बाद सुबह, दोपहर, शाम, तीनों टाइम आप लीजिए। अगर टैबलेट लेना है तो इसे नहीं लेना है, और अगर इसे लेना है तो आपको टैबलेट नहीं लेना है। तो दोनों में से जो आपको सुविधाजनक लगे वो आप ले सकते हैं और एक घरेलू उपाय करते रहें। आप देखेंगे कि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जड़ से खत्म हो गया है। अर्थराइटिस गठिया का रोग बिल्कुल जड़ से खत्म हो गया है। तो ये तो रहा मेडिसिन। उसके बाद हम आ जाते हैं मालिश, यानी कि घरेलू में भी आपको करना है और ये आयुर्वेद मेडिसिन में भी कोई सा भी आपको लेना है। हो सकता है कि अगर थोड़ा मोड़ा भी हो तो मैंने जो घरेलू उपाय बताया उसी से सही हो जाए, लेकिन उससे सही नहीं हो रहा है तो आप आयुर्वेद मेडिसिन का भी सहारा ले लें। उसके बाद उसके साथ में ही जल्द से जल्द राहत के लिए आपको मालिश भी करना है। मालिश के लिए आपको क्या करना है कि लेकर के आना है महानारायण तेल और महाविषगर्भ तेल। ये जो है आपको लेकर के आना है, ये भी आपको आयुर्वेद मेडिकल पर मिल जाएगा। अगर नहीं मिल पा रहा है तो इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से ऑनलाइन मंगा सकते हैं। इन दोनों को लेकर के आए और दोनों में से ही बराबर बराबर मात्रा में मिक्स करके और जहां जहां पर दर्द है आपके गांठों में और सूजन है, उन दोनों ही जगहों पर आप जो है इससे मालिश कर सकते हैं। बहुत जल्द सूजन खत्म करेगा और आपका दर्द को खत्म करेगा। और उसके बाद अगर इन दोनों तेल को नहीं ला सकते हैं तो आप लेकर के आए कैस्टर ऑयल यानी कि आरंडी का तेल, आप ये लेकर के आए और इससे भी अगर आप मालिश करते हैं तो आपको उतना ही बेनिफिट होने वाला है। लेकिन बहुत ज्यादा परेशान हैं तो आप वो दोनों तेल लेकर के आए जो मैंने अभी बताया और बराबर बराबर मात्रा में मिला करके और उससे जो है आप मालिश करें, देखेंगे कि बिल्कुल जड़ से खत्म हो गया आपका ये गठिया का रोग। उसके बाद अगर सूजन ज्यादा है तो आप उसकी सेकाई भी कर सकते हैं। सेकाई के लिए जो है थोड़ा सा फिटकरी लीजिए, यानी कि फिटकरी को पाउडर बना लीजिए और दो चम्मच फिटकरी ले लीजिए, दो चम्मच जो है आप सेंधा नमक ले लीजिए, पाउडर बना करके सेंधा नमक को जो है दो चम्मच ले लीजिए। दोनों को जो है करीब आधे लीटर पानी में उबालिए और उबालने के बाद जो है उसको जो है एक सूती कपड़े से भिगो करके और जितना आप बर्दाश्त कर सकें उतना गरम गरम जो है वहां पर उस गांठ पर जहां पर भी सूजन हो रखी है वहां पर सेकाई कीजिए। एक से दो दिन में आपको जो है वो सूजन खत्म हो जाएगा और दर्द में राहत मिल जाएगी। तो इस तरीके से जो है आप कर सकते हैं। तो ये तो सारे रहे तरीके मेडिसिन और मालिश वगैरह। अब हम आ जाते हैं परहेज पर। गठिया रोग वालों को परहेज बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि परहेज अगर नहीं करेंगे तो दुनिया का कोई भी दवा आप कर लीजिए आपको बेनिफिट होने वाला नहीं है। तो परहेज में सबसे बड़ा जो है वो कि आपको फ्रिज का कोई भी चीज यूज नहीं करना है, फ्रिज का ठंडा पानी नहीं पीना है, फ्रिज का ठंडा जो है कोई भी चीज नहीं खाना है, आइसक्रीम वगैरह कोल्ड ड्रिंक वगैरह तो बिल्कुल भी नहीं पीना है, नहीं तो इस रोग में आप चाहे कितना भी दवा करा लीजिए आपको बेनिफिट होने वाला नहीं है। राजमा चावल, सफेद छोले, उड़द की दाल, ज्यादा नमक या ज्यादा मीठा, छाछ, दही या फिर लस्सी वगैरह, ये सारी चीजों से आपको बचना है, नहीं तो इस रोग से आपको मुक्ति मिलने वाली नहीं है। गठिया के रोग में परहेज सबसे एक नंबर पर है, तो सबसे पहले आपको परहेज का ध्यान रखना है। उसके बाद क्या-क्या खा सकते हैं और जल्द से जल्द इफेक्ट के लिए और ज्यादा दिनों तक इस टाइप की प्रॉब्लम ना आने के लिए, तो आप जो है अखरोट को और किशमिश को दोनों को ही रात में थोड़ा-थोड़ा भिगो करके और सुबह में खाली पेट इसको खा सकते हैं। मेथी को रात में भिगो करके सुबह आप इसका सेवन कर सकते हैं।
हल्दी वाला दूध जो है डेली रात में जो है आप पी सकते हैं, बहुत ही जबरदस्त इसके अंदर राहत मिलता है। शहद का इस्तेमाल आपके लिए ज्यादा बेहतर हो सकता है। पानी के अंदर जो है तुलसी दो से चार बूंद डाल करके आप उसको पी सकते हैं। घर में तुलसी है तो आप जो उसको खा भी सकते हैं, लेकिन तुलसी ज्यादा खाने से दांतों में प्रॉब्लम आने की संभावना रहती है। इस वजह से जो है सारे ब्रांडेड कंपनियों का जो है तुलसी रस आता है, आप वो रस ले सकते हैं और सुबह सुबह खाली पेट एक गिलास पानी में दो से चार बूंद डाल करके वो पानी पी सकते हैं, आपको जबरदस्त राहत मिलेगा। और जो लोग गौमूत्र पी सकते हैं उनके लिए इससे बेहतर कुछ नहीं है। तो आप अगर गौमूत्र पी सकते हैं तो गौमूत्र का अर्क जो आता है, ध्यान रखें अर्क, अर्क आपको लेना है, जबरदस्त इसके अंदर राहत मिलता है। तो दोस्तों आप लोगों ने देखा इतने सारे मैंने उपाय बताया, तो बहुत लोग कमेंट करेंगे कि इतना सारा करना है क्या? नहीं, बिल्कुल भी नहीं करना है। जो घरेलू मैंने उपाय बताया उसमें से कोई सा भी एक कर लीजिए। टैबलेट और सिरप दो चीज मैंने बताया। अगर टैबलेट लेना है तो तीनों टैबलेट में से लेना होगा दो दो गोली, उसमें ऐसा नहीं कोई एक ले, तीनों में से जब दो दो गोली लेंगे तो आपको जल्द से जल्द राहत मिलेगा। और उसके बाद सिरप लेना है, अगर टैबलेट नहीं लेना चाहते हैं तो आप सिरप ले सकते हैं। तो इन दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। और बाकी परहेज आपको करना ही करना है, मालिश आपको करना ही करना है, ज्यादा सूजन है तो सेकाई आपको करना ही करना है। तो बहुत जबरदस्त लाभ मिलेगा। और ये उपाय अगर आप कर लेते हैं तो कितना भी पुराना हो गठिया का रोग, अर्थराइटिस, बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा, दोबारा आने का नाम नहीं लेगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी कोई भी कंफ्यूजन है प्लीज कमेंट कीजिए, मैं उसका जवाब दूंगा। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर फिर भी कोई भी कंफ्यूजन है तो प्लीज कमेंट कीजिए, मैं उसका जवाब देता रहता हूं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को Subscribe कीजिए और Subscribe होते ही बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं उसकी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे। क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आने वाला हूं जो आपके हेल्थ से रिलेटेड होगी, जो आपके जीवन को बिल्कुल सुखमय और खुशहाल बनाने में मदद करेगी। तो दोस्तों इस वीडियो में तक इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, खुशहाल रहिए और दवाओं से दूर होने के लिए इस चैनल के साथ बने रहिए, क्योंकि मेरा मानना है कि स्वस्थ शरीर में ही सुंदर मन का वास होता है। तब तक के लिए thank you, have a nice day, bye bye.